हेलो स्टुडेंट्स आज हम सोशल कॉंपिटिशन पढ़ेंगे तो बहुत सारी स्पीशीज में जहां पर एनिमल्स एक बहुत गठे हुए क्लोज निट ग्रूप में रहते हैं और उन ग्रूप में उनी की स्पीशीज के बहुत सारे मेंबर्स पाए जाते हैं ऐसे ग्रूप को जिसमें सिमिलर स्पीशीज के बहुत सारे इंडिविजूल्स होते हैं उसको हम सोसाइटी कहते हैं तो जो animals society में रहते हैं उन्हें हम social animals भी कहते हैं ये social animals साथ में रहते हैं काम करते हैं और अपने group को आगे बढ़ाने में और मजबूत करने का काम करते हैं इस तरीके से इस phenomenon को cooperation कहा जाता है जनरली किसी भी social group में रहने वाला हर member अपने group में एक special role play करता है अब जब animals group में रह रहे होते हैं तो फिर उन्हें competition किस बात को लेकर होता है आईए देखते हैं जनरली organisms resources के लिए compete करते हैं resources मतलब उनको जिन चीजों की आवशकता होती है जीवित रहने के लिए जैसे air, water, food और space रहने की जगा तो ये चारों चीजें animals के लिए आवशक हैं और इसी के लिए उनमें आपस में competition होता है जिन जगे पर ये चारों resources air, water, food और space sufficient होते हैं comfortable, co-existence के लिए काफी होते हैं animals की उसी species के तो वहाँ पर ecosystem जो होता है वहाँ का वो high species richness प्रदर्शित करता है बहुत अच्छी biodiversity पाई जाते है उन areas में जहां पर resources ample amount में होते हैं abundant होते हैं लेकिन यदि कोई animal बहुत generalist होता है generalist का मतलब कि उसको जो भी चीज चाहिए, resource चाहिए उसको जो भी जैसे food है या water है या space है जो उसको चाहिए वो उसके लिए अगर बहुत specific नहीं होता तो उस organism को किसी भी जगह पर दूसरे प्राणियों के साथ में अपनी ही प्रजाती हो या दूसरे प्राणियों उनके साथ रहने में दिक्कत नहीं आती है तकलीफ नहीं होती है जबकि कुछ animals होते हैं जिनके जिनको अपने जीवित अपने आपको जीवित रखने के लिए उनके requirements बहुत ही specific हो जाते हैं ऐसे organisms कई सारे होते हैं जैसे केव में पेड के अंदर cavity में पेड की cavity में नेस्ट बनाकर जो birds रहती हैं वो होती हैं या फिर कुछ organisms होते हैं जो कि particular soil pH पर ही जीवित रहते हैं या कुछ animals है तो ऐसे होते हैं जो कि कि particular animal या plant पर ही parasite होते हैं फीड करते हैं किसी particular plant या animal पे तो ऐसे individual animals या plants को obligate animals या plants का जाता है और यह इनका feeding behavior obligate type का कहलाता है क्योंकि इनको किसी specific host की जरूरत होती है ऐसे animals जो कि specific हो जाते हैं बहुत जादा उनको compete करने में किसी दूसरे animal के साथ में उनको दिक्कत आती है उनके लिए competition जादा high हो जाता है तो ये जो चार resources है air, water, food और space ये limiting factors की तरह से काम करते हैं और इन factors की वज़े से ही organisms distribute हो जाते हैं अलग अलग जगे फैल जाते हैं और ऐसे resources की वज़े से जहां पर limited resources होते हैं वहां पर competition, organisms के बीच में competition भहुत ही भयानक हो जाता है अब competition क्या चीज़ है जब individuals similar resources के लिए compete करते हैं तो वो आपस में एक दूसरे के प्रती aggression दिखाते हैं और ये animals वो territory मतलब एक particular जगे जो उनको पसंद है या water या food या mates के लिए अपने वो compete करने की कोशिश करते हैं तो ये competition basically दो तरीके का होता है इंटरां स्पेसिफिक और इंटर स्पेसिफिक इंटरां स्पेसिफिक इंटरां स्पेसिफिक प्रती होता है उसे हम intra specific competition and within the species competition कहते हैं जैसे कि दो male deer आपस में अपना mate के लिए लड़ रहे हों compete करने, mate के लिए compete कर रहे हों एक दूसरे से competition हो रहा हूं का एक mate के लिए तो आपस में एक दूसरे के sing जो होते हैं उनके antlers जिसे कहते हैं deer के वो उनसे वो एक दुसरी से टकरा के उन आंटलर्स को और फिर लड़ते हैं एक मेट को प्राक्त करने के लिए ऐसे ही इंटर स्पेसिफिक कॉम्पेटिशन भे होता है जिसमें कि अलग-अलग प्रजाती के मेंबर्स एक दुसरे से कंपीट करने की कोशिश करते हैं आपन एक एंट के एक्जाम्पल से समझ सकते हैं जिसमें कि एक स्पीशीज होती है एंट की वो दूसरी एंट स्पीशीज की कॉलनी को ओवर्टेक करने की कोशिश करती है तो यह इंट्रा स्पेसिफिक कॉम्पेटिशन हो जाता है अलग-अलग प्रजाती के जन्तुओं के बीच में ओके अब कॉम्पेटिशन डायरेक्ट कॉम्पेटिशन या इंडायरेक्ट कॉम्पेटिशन भी हो सकता है डायरेक्ट कॉम्पेटिशन यह होता है जब कोई इं टू बुल मूज जब एक सिंगल फीमयल who investing on to then it is known as इंडिय relationships एंडियक्ट नहीं करते हैं लेकिन ग्शन्रेक्राइट या डिर्टक नहीं करते हैं ठीटा स्वाना ग्रासलैंड में देखा गया है तो इस टाइप ऑफ कॉंपेटिशन इस इंडिरेक्ट कॉंपेटिशन नेक्स्ट टाइप है इंटर्फरेंस कॉंपेटिशन इंटर्फरेंस कॉंपेटिशन में क्या होता है कि एक इंडिवीजुल अपने एक इंडिवीजुल दूसरे इंडिवीजुल को ए जानमुझकर क्या गया होता है जो जाधा ताकतवर नहीं होते हैं जाधा competitive नहीं होते हैं जो individuals उनको उस जगे से बाहर जाना पड़ता है उस जगे से दूसरी जगे पर जाना पड़ता है और अपने लिए नए resources तलाश करने पड़ते हैं तो अब देखते हैं कि forces of competition क्या है तो यह दो प्रकार क्यों होते हैं competition मतब किस वजह से होता है यहां पर यह forces जो है वो competition किस लिए होता है animals में वो बता रहा है तो यह दो वजह से हो सकता है जो force जो govern करते हैं competition को there are two types एक तो defensive behavior और दूसरा aggressive behavior डिफेंसिव behavior क्या होता है देखिए जब कोई जन्तु अपने रहने के लिए कोई जगे ढूंड लेता है अपने जीवित रहने के लिए survive करने के लिए वो resource से ढूंड लेता है खाना पानी हवा सब चीदे मिल जाती है उसको तो वो यह चाहता है कि वो उस जगे को hold करके रखे उस जगे पर अराम से रह सके वो इस तरीके से इस इन चीजों के लिए क्या होता है अनिमल टेरिटोरियल हो जाता है वो एक टेरिटरी बना लेता है जहां पर उसको सारे resources एंपल में available हो जाते हैं अब जब टेरिटोरियल हो जाता है तो वो अपनी territory को बचाने की कोशिश करता है क्योंकि उस territory में वो सभी resources present हैं जिन पर वो जीवित रहता है तो एनिमल अपनी territory डिफेंड करने के लिए अलग अलग प्रकार के ऐसे देखे गए हैं इनमें जो resources जो हैं जिनको वो डिफेंड करते हैं अपनी territory में ये resources इंक्लूड करते हैं एक fresh water convenient source होना चाहिए fresh water का बहुत सारा vegetation होना चाहिए और उन उनको एनिमल्स को अपना शिकार आसानी से मिलना चाहिए वहां पर खुब शिकार होना चाहिए उनका denning sites होने चाहिए मतब जहां पर वो अपनी डैन गुफा बनाकर जिसमें रहते हैं अनमल्स तो उनको denning sites अवेलेबल हो तो ये सब जो हैं वो different types of resources हैं जिनके लिए animal अप जो territory में जो resources हैं उनको कोई उनसे चीनने की उनसे लेने की या उसको compromise करने की कोशिश करता है Males अपनी territory अप जो उनकी खुद की territory है उसको बचाने के लिए या उनको जो females available है उनको अपने पास रखने के लिए या nesting sites को बचाने के लिए या अपने breeding rights के लिए Males compete करते हैं लडाई करते हैं आपस में और एक social hierarchy बना लेते हैं hierarchy मतलब seniority मतलब एक जना बड़ा कौन है सबसे बड़ा कौन है उससे नीचे कौन है उससे नीचे कौन है इस तरीके से वो एक hierarchy बोलते हैं से वो बना लेते हैं defensive behavior अधिकतर aggression में lead करता है अगर animals की problems simply किसी दूसरे जनतों को धमकाने से या उसको नीचे दिखाने से अगर नहीं होती है problems solve नहीं होती है तो फिर वो defensive behavior की जगे aggressive behavior पर आ जाते हैं लिंक प्रोवाइड किया गया है आप इसमें यह एक movie है short movie जिसमें डियर जब रट में होते हैं उस समय वो किस सरीके से बहेव करते हैं रट का मतलब क्या होता है जब जो डियर होते हैं उनका मेटिंग season को हम रट कहते हैं और अधिकतर कई सारे mammals हैं जैसे ruminants होते हैं जैसे deer है, sheep है, camels, goats हैं इन सब में यह रट या mating season पाए जाते हैं तो जब डियर रट में होते हैं उस समय इनके deer जब रट में होते हैं तो उस समय इनके आपस में male deers में female को प्राप्त करने के लिए इनमे female को अक्वायर करने के लिए इनमें लडाई होती है और उसको हम deer in rut कहते हैं condition वो जो है rut कहलाती है अब इनसेट्स और स्पाइडर्स में female कई बार बहुत सारे मेल्स के साथ में मेट करती हैं कुछ स्पीशीज में female को nutrient material भी मिलता है मेल्स से और वो उनके एग प्रोडक्शन में उनको help करता है कि मल्टिप मदब एग्स का प्रोडक्शन जाधा हो जाता है अगर उनका nutrient level female का यह, स्मकर मेल्स की जधाए को देघानी को बिलॉग करते हैं मेल्स की बार रुचण क कते हैं मेल्स के घ्रल देच्टेगंति को फैमिली ड्ला बिलूग करता हैं जो फैमिली ग्रिलीटी को बिलॉंग्स की बटरफ्लाइब opensla मोफ sedentry लापिडूप्ट तेश्डर को तो मेल्स जो हैं वो अपनी बॉडी का 25% वेट उसको मेटिंग में कॉंट्रिबूट करते हैं कैसे करते हैं कि वो अपने स्पर्म को पैक कर देते हैं एक नूटिटिव एंवलप में और उस नूटिटिव एंवलप को फीमेल कंजियूम कर लेती है या एब्सॉर्ब कर लेती है तो मेल्स आफ्टर मेटिंग मेल्स हैव लॉस्ट अप्रॉक्सिमेटी 25% अफ बॉडी वेट यानि अपनी बॉडी के वेट का इतना परसंट वो फीमेल को ओफर कर देते हैं कोपीलेशन की टाइम पर फीमेल को इंसेक्ट प्रे के फॉर्म में मताब इंसेक्ट का शिकार करके और फीमेल को ओफर कर देते हैं मेल्स ऐस गिफ्ट तो इससे क्या होता है कि न केवल फीमेल को अपनी एनरजी बचती है फीमेल की शिकार करने के लिए जो फीमेल को भी तो प्रिडेशन फीमेल का होता है वो भी उसमें कम हो जाता है प्रिडेशन के चांसे जब वो खुद फूड ढूने निकलती है कुछ क्रिकेट्स जो है वो फीमेल को अलाव कर देते हैं कि वो उनके फ्लेशी विंग पैड्स को कंज्यूम कर ले मेटिंग की टाइम पे और अधिक अधिकांश केसे में जैसे रेड बैक या ब्लाक विडो स्पाइडर्स हैं लेक्रोडेक्टर्स टीनर्स की जिसमें मेल्स या तो पार्शली या फिर कंप्रीटली फीमेल दुआरा कंज्यूम कर लिये जाते हैं तो यह एक अल्टिमेट लेवल है जिसमें कि मेल अपने आपक जाता है खाने के लिए फीमेल को जस्ट फॉर मेटिंग तो इस तरीके के मेटिंग कॉंपटिशन इस तरीके से पाय जाता है अनिमल्स में जब फीमेल्स काई सारे मल्टिपल मेटिंग पार्टनर्स होते हैं जब किसी फीमेल के तो वो उनमें उन मेल्स में आपस में एक प् स्पर्म कॉंपेटिशन के लिए प्रकार के बहेवियरल अड़ेशन में रिजल्ट करता है फीमेल्स में और मेल्स के अंदर ऐसी कई प्रकार की अजीबो गरीब स्टाटेजी पाई जाती है जिसे कि वो अपनी पैटरनिटी को मैच्जिमाईज कर सके अपने फादर बनने को के स्पर्म कॉंपिटिशन एसा माना जाता है कि यह प्राइमरी रीजन है जिसकी वज़े से मेल्स फीमेल्स को कुछ न कुछ गिफ्ट देते हैं मेटिंग से पहले या मेटिंग की टाइम पर जिसे नुप्शियल गिफ्ट कहा जाता है और यहां तक कि वह स्वैम को खाने के प्राइम भी शो करती है फीमेल और मेल्स अपने आपको अलाव करते हैं कैनिबलाइज होने के लिए तो यह जो गिफ्ट है वो मेटिंग एफ़र्ट का बेस्ट एक्जाम्पल है जो कि मेल्स पर दरशित करते हैं तो इस इस अबाउट कॉंपिटिशन सोशल कॉंपिटिशन so thank you so much for listening to me now keep watching the video and study thank you so much